बंधु, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल HP SANSKRIT में। जैसा कि आप सब देख रहे हैं कि आज आपकी स्क्रीन पर प्रश्न पत्र विधा में प्रश्न पूछे गए हैं, तो आज मैं आपको इसी ही विधा में प्रश्न हल करवाने का प्रयास करूंगा। तो आप अपनी स्क्रीन पर देखें, जो आज मैं प्रश्न पत्र लेके आया हूं यह Post code 504 से संबंधित है, जो आपकी स्क्रीन पर है। मूल रूप से यह सुपरवाइज़र परीक्षा जो गत वर्ष में हुई थी उससे है। तो इससे मैं आज आपको प्रश्न आपसे जो जीके भाग है वहाँ से आपके लिए आज प्रश्न पूछूंगा। तो आप सभी प्रश्नों को साथ साथ में हल करें और अंत में बताएं आपके कितने उत्तर इसमें सही हुए हैं। तो चलते हैं, सर्वप्रथम प्रश्न संख्या 121 से लेकर के हम प्रश्न मूल रूप से करेंगे 170 तक। तो यह जीके के प्रश्न होंगे कुल रूप 50। तो चलते हैं, पहला प्रश्न जो है प्रश्न संख्या 121, निम्न में से कौन सा सबसे पुराना राजवंश है? मौर्य वंश, गुप्त वंश, कुषाण वंश और कण्व वंश। तो सबसे प्राचीन जो इन सब वंशों में है वह मौर्य वंश है दोस्तों। ए ऑप्शन इसका सही उत्तर होगा। दोस्तों आप भी साथ साथ में प्रश्नों को हल करें और यह मूल रूप से केवल सुपरवाइजर परीक्षा के लिए ही नहीं बल्कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण, क्योंकि जीके से तो हर परीक्षा में प्रश्न आते ही हैं। तो आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 122 पर। सूर्य मंदिर स्थित है, पुरी में है, खजुराहो में है, कोणार्क में है या गया में है? तो सूर्य मंदिर जो है मूल रूप से कोणार्क में स्थित है, तो सी ऑप्शन इसका सही है। आगे चलते हैं, गुलाम वंश का प्रथम शासक कौन था? आपके ऑप्शंस हैं कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, रजिया या बलबन। तो इसका सही उत्तर है ए। 1201 ईस्वी में कुतुबुद्दीन ऐबक ने शासन संभाला था गुलाम वंश के, और एक महिला, पहली महिला और अंतिम महिला दिल्ली पर शासन करने वाली रजिया सुल्तान रही हैं। तो इसका ए ऑप्शन सही रहेगा। और प्रश्न आएगा कि पहली मुस्लिम महिला शासक कौन थी? और रजिया सुल्तान थी। 1236 से 1240 तक वह रही थी। आगे चलते हैं, निम्न में से क्या मुगल से संबंधित नहीं है? तो ऑप्शंस हैं दाम, जागीर, जीतल या मनसब। तो दाम जो था ए ऑप्शन नहीं है, बाकी सभी प्रथाएं जो है मुगल काल से संबंधित हैं। आगे चलते हैं, भारत में पुर्तगाली संस्कृति के अवशेष कहाँ पर पाए जाते हैं? गोवा में, कालीकट में, कन्नौज में, कन्नौर में या फिर कोचीन में? तो इसका सही उत्तर है गोवा में, क्योंकि अंतिम समय में यह गोवा तक, गोवा में रहे थे और बारह उन्नीस सौ चौंसठ के आसपास वहाँ से ये गए थे पुर्तगाली। सबसे अंतिम प्रश्न आ सकता है कि ऐसे कौन से विदेशी यात्री भारत आए थे जो कि अंत में गए थे, सबसे लास्ट में गए थे, तो वो थे पुर्तगाली ही। आगे चलते हैं, खाल, खालसा किसके द्वारा स्थापित किया गया था? गुरु गोविंद सिंह, गुरु रामदास, गुरु अर्जुन देव या गुरु नानक देव। यह प्रश्न मैं आपके लिए छोड़ रहा हूं, आप भी साथ में हल करके बताएं। कुछ प्रश्न मैं आपके लिए छोड़ूंगा क्योंकि आप कमेंट के माध्यम से बताएं फिर कि आ, इनके उत्तर क्या होंगे। आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या 127, ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? तो ऑप्शंस हैं विवेकानंद ने, दयानंद सरस्वती ने, राजा राम मोहन राय ने या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसके लिए मैंने ट्रिक बनाई है, जैसे शब्द है ब्र, ब के शब्द के अंत में है र, यहाँ पे र आ रहा है तो र शब्द जो है र से यहाँ पे उत्तर में आप ऑप्शन में देखेंगे र से है राजा, तो इसका सही उत्तर होगा राजा राम मोहन राय। तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी है। और प्रश्न आए आर्य समाज की, तो आर्य समाज के हैं दयानंद सरस्वती। आगे चलते हैं अगले ऑप्शंस की तरफ। अगला प्रश्न जो है हमारा इनकलाब जिंदाबाद का नारे किसने दिए था? तो इसके ऑप्शंस हैं इकबाल ने, एम मोहनदास करमचंद गांधी ने, या एस सी बोस ने, सुभाष चंद्र बोस ने, या फिर हसरत मोहानी मोहनी ने। तो इसका डी ऑप्शन सही है, हसरत मोहानी ने, मोहनी ने इसका यह नारा दिया था। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या एक सौ उनतीस की तरफ। भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची किससे संबंधित है? दल बदल विरोधी कानून, पंचायती राज, भूमि कानून या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो दसवीं अनुसूची है यह दल बदल से संबंधित है, जो ग्यारहवीं सूची है वह पंचायती राज से संबंधित है। तो ए ऑप्शन इसका सही होगा। आगे चलते हैं, निम्न में से कौन से आ, कौन सा राज्य सात बहनें का सदस्य है? अर्थात सेवन सिस्टर्स जो हैं, जो हमारी ईस्ट की तरफ को सात जो हमारे राज्य हैं उन्हें सेवन सिस्टर्स के नाम से जाना जाता है, जिनमें मणिपुर, त्रिपुरा इत्यादि आते हैं। तो इसका बी ऑप्शन साफ पता लग रहा है। बाकी सब राज्य जो है, एक पश्चिम बंगाल का है, एक उड़ीसा जो नीचे है, आपको पता है मैप में यहाँ पर इस पोर्शन पर है। बिहार जो है वो मध्य में पड़ता है, पूर्वांचल की तरफ पड़ता है। तो सेवन सिस्टर में केवल त्रिपुरा ही आ रहा है। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 131, स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति किस राज्य से थे? बिहार से थे, उत्तर प्रदेश से थे, मध्य प्रदेश से थे या महाराष्ट्र से थे? तो दोस्तों भारत के स्वतंत्र भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, जो कि मूलतः बिहार से थे। तो ए ऑप्शन इसका सही है। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 132 की तरफ। सार्वजनिक खजाने का संरक्षक कौन कहलाता है? तो ऑप्शन है राष्ट्रपति, संसद या नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक या इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन इसका सी उत्तर सही होगा। जो हमारा ऑडिटर जनरल है वही इनके जो हमारा सार्वजनिक खजाना है उसके संरक्षण कहलाते हैं। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 133, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद मुख्यमंत्री के कर्तव्यों को परिभाषित करता है? तो आपके ऑप्शंस आपके सामने हैं, अनुच्छेद एक सौ, अनुच्छेद एक सौ बासठ, एक सौ चौंसठ, एक सौ पैंसठ या एक सौ सतासठ। तो एक सौ चौंसठ जो है मुख्यमंत्री के कार्यों को बताता है। दोस्तों आप भी साथ साथ प्रश्नों को हल करें और वीडियो को अंत तक देखें। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 134 की तरफ। तो प्रश्न है, निम्न में से निम्न में से कौन सा राज्य जो है केंद्र शासित या राज्य होकर के जिसके केवल तीस सदस्य हैं विधानसभा के, ऐसा कौन सा है? तो आपके ऑप्शन हैं पुडुचेरी, मिजोरम, गोवा, दिल्ली। तो दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन ए इसका सही है। जो पुडुचेरी है यहाँ पर केवल तीस सदस्य हैं और वहाँ के उपराज्यपाल इस समय में कौन है ये आपने बताना है और वह भारत की पहले क्या थे।
उनका एक पद है जो कि भारत के पहले आ, क्या थे वो वो आपने बताना है कमेंट के माध्यम से। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 135 की तरफ। अशोक मेहता समिति अशोक मेहता समिति ने मुख्य रूप से किस पर जोर दिया? तो दोस्तों ये अशोक मेहता जो थे यह पंचायती राज से संबंधित थे, तो इन्होंने मूल रूप से ग्राम सभा के ऊपर इन्होंने मूल रूप से जोर दिया, तो ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 136, भारत में प्रथम आम चुनाव कब हुए थे? ऑप्शंस हैं 1950, 1951, 1952 या उन्नीस सौ तिरपन। तो ए बी ऑप्शन इसका सही है, उन्नीस सौ बावन में भारत में प्रथम आम चुनाव हुए थे, मूल रूप से ये अक्टूबर के आसपास हुए थे, तो बी ऑप्शन इसका सही है। और अगर आपसे सत्र पूछा जाए तो उन्नीस सौ इक्यावन से बावन के बीच में हुए थे, क्योंकि फरवरी तक चले थे यह चुनाव। तो आगे चलते हैं प्रश्न संख्या एक सौ सैंतीस, सिंहभूम किससे किसके लिए प्रसिद्ध है? मूल रूप से ये जो सिंहभूम है दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, ये झारखंड के अंतर्गत है। और झारखंड के अंतर्गत सिंहभूम, जैसा कि आपको पता है झारखंड में कोयला और लोहा दो चीज़ें बहुत मूल रूप से पाई जाती हैं, तो आपको पता चल रहा है कि ए या बी ऑप्शन में से एक सही है। तो दोस्तों सिंहभूम जो मूल रूप से लोहे के लिए प्रसिद्ध है, आयरन के लिए, तो बी ऑप्शन इसका सही रहेगा। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 138 की तरफ। भारत में प्रथम ट्रेन ट्रेन कब भापित हुई, अर्थात कब चली थी पहली भापित ट्रेन? तो प्रश्न ऑप्शंस है उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ पचहत्तर और उन्नीस सौ अस्सी। तो बी ऑप्शन इसका सही है, बम्बई से ठाणा तक चली थी, बी ऑप्शन इसका सही रहेगा। आगे आपके लिए प्रश्न है, जवाहर रोजगार योजना किस वर्ष प्रारंभ की गई थी? तो आपके ऑप्शंस हैं उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ सत्तासी, उन्नीस सौ उनानवे या उन्नीस सौ इक्यानवे। तो इसका सही उत्तर जो है ऑप्शन सी उन्नीस सौ उनानवे है। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 140, मानव विकास सूचकांक के संदर्भ में भारत का सर्वाधिक विकसित राज्य है केरल, पंजाब, तमिलनाडु या उत्तर प्रदेश। तो मानव विकास सूचकांक ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के अंतर्गत जो है भारत का सर्वाधिक विकसित जो राज्य है वह केरल माना गया है। ए ऑप्शन इसका सही है। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 141, निम्न में से मृदा संरक्षण की कौन सी विधि शुष्क क्षेत्रों में सर्वाधिक प्रभावी है? घास पात से ढकना या रक्षण बेल्ट या अवनालिका रोधन या टेरेंसिंग। ये आपके लिए दोस्तों मैं प्रश्न छोड़ रहा हूँ, आप इसके प्रश्न का उत्तर बताएंगे, क्योंकि आपको पता है परिपूर्ण कोई नहीं है, तो इस प्रश्न का हल मुझे भी नहीं आता है, इसलिए मैं प्रश्न आपके लिए छोड़ रहा हूँ। कृपया आप कमेंट के माध्यम से निश्चित रूप से इसका उत्तर जरूर दें। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 142 की तरफ। तो 142 प्रश्न संख्या है, यूरोपीय संघ की यूरोपीय संघ की सामान्य मुद्रा है रूबल, फ्रैंक, यूरो या डॉलर। तो दोस्तों जो यूरोपियन कुल 28 जो ऐसी कंट्रीज़ हैं उनके ऊपर जो सामान्य मुद्रा जो चलती है वह है यूरो। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 143, सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो ऑप्शंस हैं बुध, शुक्र, मंगल और यूरेनस। तो इसका बी ऑप्शन सही है। सूर्य के सबसे नज़दीक कौन है? तो बुध है। और सबसे गर्म कौन सा है? तो इसके, इसका उत्तर आप मुझे बताएंगे, सबसे गर्म ग्रह कौन सा है, या आपके लिए मैं प्रश्न छोड़ रहा हूँ यहाँ पर। आगे प्रश्न करते हैं, एक सौ चौंतालीस दिन और रात बराबर होते हैं, कहाँ पर होते हैं देखते हैं अब। विषुवत रेखा के ऊपर होते हैं, ध्रुव के ऊपर या अंटार्कटिक के ऊपर या आदि रेखांश के ऊपर। तो इसका ए ऑप्शन सही, विषुवत के, विषुवत रेखा के ऊपर जो होते हैं दिन और रात जो होते हैं बराबर होते हैं। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या 145 की तरफ। निम्न में से कौन सा उष्ण महासागरीय धारा है? तो ऑप्शन है लेब्राडोर, गल्फ धारा या क्यूराइल या कैनोरी, कैनारी। तो इसका बी ऑप्शन जो है सही है। गल्फ धारा जो है सबसे उष्ण महाखंडी, उष्ण महासागरीय धारा में यह आती है गल्फ धारा। आगे चलते हैं, निम्न में से कौन सी एक गैस ग्रीन हाउस की नहीं है? Carbon dioxide, methane, nitro oxide या आर्गन। तो दोस्तों सी और डी ऑप्शन इसका सही है, ऑर्गन जो है इसके अंतर्गत नहीं आती है। आगे चलते टुंड्रा जो है, टुंड्रा क्या है? तो आपके लिए ऑप्शंस है पर्णपाती वन है, उष्णकटिबंधीय वर्षा वन है, ठंडा मरुस्थल है या गर्म मरुस्थल है। दोस्तों जो टुंड्रा है मूल रूप से एक बायोस्फीयर है, बा, बायोम्स कहते हैं उसे, बायोम्स के अंतर्गत आता है। तो इसका टुंड्रा जो है यह ऑप्शन आपके लिए पर्णपाती वन में आता है, नहीं आता है। आगे चलते हैं, अगला ऑप्शन क्या है? तो उष्णकटिबंधीय वर्षा वन के अंतर्गत आता है, नहीं, उसके अंतर्गत में ठंडा मरुस्थल आता है या फिर गर्म मरुस्थल, तो ठंडा मरुस्थल के अंतर्गत आता है। सी ऑप्शन इसका सही है। आगे चलते हैं, गुवाहाटी जो गुवाहाटी किस नदी के तट पर है? तो आपके ऑप्शन है तीस्ता नदी के किनारे, ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे, हुगली नदी के या सोन नदी के किनारे। तो इसका बी ऑप्शन सही, ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे है। आगे चलते हैं, मानस जो नेशनल पार्क है किस राज्य में स्थित है? ऑप्शंस हैं आपके सामने मध्य प्रदेश, झारखंड, असम या फिर पश्चिम बंगाल। तो सी ऑप्शन इसका सही है, मानस नेशनल पार्क जो है असम में स्थित है। आगे प्रश्न देखते हैं, भारत में सबसे लंबा बांध कौन सा है? सबसे लंबा बांध जो है हीराकुंड बांध है, सी ऑप्शन इसका सही है। आगे बिहार, कोसी लिखा है, कोसी नदी जो है दोस्तों याद रखना आपने, बिहार का शोक किसे कहा जाता है? कोसी नदी को कहा जाता है। प्रश्न आए सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? तो वो भाखड़ा बांध है। तो ए ऑप्शन इसका सही है। तो ये प्रश्न संख्या 150 में पूछा गया है सबसे लंबा बांध, तो सी ऑप्शन हीराकुंड बांध जो है सबसे लंबा बांध है। आगे आगे बात करते हैं, वॉशिंग मशीन का कार्यकारी सिद्धांत क्या है? अपकेंद्रण कहलाता है, अपहोहन कहलाता है, व्युत्क्रम पस, परा, परासरण कहलाता है या विसरण कहलाता है। तो वो अपकेंद्रण कहलाता है, ए ऑप्शन इसका सही है। आगे बात करते हैं, प्लास्टर ऑफ पेरिस किसने, किससे बनाया जाता है? मार्बल से या बॉक्साइट से या लाइम स्टोन से या जिप्सम से। तो डी ऑप्शन इसका सही है। मूल रूप से plaster of Paris C S O four dot half two two S two इसका फार्मूला है, तो डी ऑप्शन इसका सही है। आगे बात करते हैं, मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हर बार हर परीक्षा में पूछा जाता है दोस्तों। तो लीवर सबसे, यकृत जो है ह्यूमन बॉडी का सबसे लार्जेस्ट ऑर्गन है। आगे चलते हैं, बाइल किसके द्वारा स्रावित होता है? ये किसके द्वारा होता है? तो ऑप्शन है पित्ताशय के द्वारा, यकृत के द्वारा, पित्त वाहिनी के द्वारा या अग्नाशय के द्वारा। तो इसका ऑप्शन है यकृत लीवर के द्वारा, इसका ए ऑप्शन, बी ऑप्शन जो है सही है। आगे प्रश्न संख्या 155 जो आपकी स्क्रीन पर है, हिमाचल प्रदेश का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल कितना है? तो ऑप्शंस आपके सामने है पचपन हज़ार छः सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर, पचपन हज़ार तिहत्तर वर्ग किलोमीटर, पचपन हज़ार तीन सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर या पचपन हज़ार नौ सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर। तो इसका ऑप्शन ए जो है सही, हिमाचल प्रदेश का कुल वर्ग किलो क्षेत्रफल कितना है? तो पचपन हज़ार छः सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर। दोस्तों आप भी साथ साथ में प्रश्नों को हल करते रहें। आगे चलते हैं, हिमाचल प्रदेश में कुल राज्यसभा की सीटें कितनी हैं? तो ऑप्शंस हैं आपके सामने, दो हैं, तीन हैं, चार हैं या अड़सठ हैं। तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश से राज्यसभा की मूल सीटें कितनी हैं? तो तीन हैं। और लोकसभा की कितनी हैं? तो लोकसभा की चार हैं। और हिमाचल प्रदेश की विधानसभा में कुल कितनी सीटें हैं? तो अड़सठ सीटें हैं। यहीं से आपके तीन प्रश्न हिमाचल प्रदेश की सीटों से संबंधित हो गए। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या एक सौ सत्तावन की तरफ। तो ऑप्शन इसका प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश के प्रथम राज्यपाल कौन थे? Doctor Y S Parmar, N C Mehta या के एल मेहता या एस चक्रवर्ती। तो दोस्तों पहले राज्यपाल जो हैं एस चक्रवर्ती को माना जाता है। भारत के प्रथम मुख्यमंत्री कौन है? तो वो वाई एस परमार हैं, वो आपको पता है। आगे बात करते हैं हिमाचल प्रदेश का राज्य वृक्ष कौन सा है? तो ऑप्शंस आपकी स्क्रीन पर हैं। तो आपको जैसा कि आप सबको पता है हिमाचल प्रदेश का राज्य वृक्ष देवदार को माना जाता है। डी ऑप्शन इसका सही है। दोस्तों प्रश्न संख्या एक सौ उनसठ जो है, यह प्रश्न आपको इसको इसको करने का एक पैटर्न है, जैसे एक से लेकर छब्बीस तक आपने आपको पता है कि हमारी अंग्रेजी की वर्णमाला में A B C D E F G H इत्यादि इस रूप से छब्बीस वर्ण आते हैं। तो आपने ए के आगे एक लिखना है, बी के आगे दो लिखना है। इस प्रकार से आपने देखना है कि कितने अंतराल के बाद एक के बाद दूसरा शब्द आ रहा है। इस प्रकार से ये प्रश्न आपका हल हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपने इस प्रश्न को खुद हल करना है। प्रश्न संख्या आप चलते हैं एक सौ साठ की तरफ। किस प्रकार, जिस प्रकार जिस प्रकार प्रकट संबंधित है गुप्त से, मतलब जो प्रकट शब्द है वो रिप्रेजेंट कर रहा है गुप्त शब्द को, उसी प्रकार सफलता, जैसे अब यहाँ पर बोला गया है कि सब गुप्त जो है गुप्त चीज़ के द्वारा ही प्रकट कोई चीज़, मतलब जैसे प्रश्न है जिस प्रकार प्रकट संबंधित है गुप्त से, कि मतलब कोई चीज़ प्रकट हो रही है तो कहाँ से हो रही है, गुप्त रूप से हो रही है। तो बोला कि सफलता कैसे हो रही है, तो सफलता के लिए ऑप्शन है विफलता से नहीं, अगला ऑप्शन क्या है, पराजय से नहीं, अपयश से नहीं, अविश्वसनीय से, कि मतलब जिसके ऊपर विश्वास नहीं था वहाँ पे सफलता प्राप्त हुई। कैसे हुई? क्योंकि जिस प्रकार से बोला कि गुप्त से प्रकट। आगे चलते हैं, नेपाल के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? तो आपको पता ही है, आजकल सुर्खियों में भी हैं, आपको बी ऑप्शन इसका सही होगा, के पी शर्मा ओली। आगे चलते हैं, कौन सा राज्य राष्ट्रपति स्वास्थ्य संरक्षण योजना मोदी केयर को अपनाने वाला भारत का प्रथम राज्य बना है। तो ऑप्शन है कर्नाटक, पंजाब, पश्चिम बंगाल या केरल। तो सी ऑप्शन इसका सही है, पश्चिम बंगाल। आगे चलते हैं, हाल ही में विश्व का प्रथम स्वायत्त पॉड किस शहर में प्रारंभ किया गया है? तो ऑप्शन है बर्लिन में, दुबई में, पेरिस में, न्यूयॉर्क में। तो इसका बी ऑप्शन सही है, दुबई में। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या एक सौ चौसठ किस भारतीय ऐप ने विश्व सरकार सरकार सम्मेलन 2018 में best M government service award जीता है? तो पेटीएम, टेली लॉ ऐप या उमंग ऐप या आधार ऐप। उमंग ऐप ने जीता है, तो सी ऑप्शन इसका सही रहेगा। आगे चलते हैं, रोपण, इंग्लिश के प्रश्न जो हैं दोस्तों ये आप मूल रूप से हल कर सकते हैं, इनको बताने की ज़रूरत नहीं है। तो आगे चलते हैं प्रश्न संख्या एक सौ अट्ठासठ की तरफ। तो रोपण का विपरीतार्थक क्या है? सोपण है, मूलन है, लोपण है या उन्मूलन है? तो इसका डी ऑप्शन सही रहेगा, रोपण का जो विपरीत अर्थ है उन्मूलन है। आगे चलते हैं, यथा यथाक्रम कि कौन सा समास है? तो ऑप्शंस हैं तत्पुरुष है, द्वंद्व है, बहुव्रीहि है या अव्ययीभाव है। तो दोस्तों यथा संख्या जो है, यथा शब्द जो है एक यह जो है अव्ययभाव के अंतर्गत आता है, डी ऑप्शन। जितने भी जिस शब्द के पूर्व में उपसर्ग लगे हों, अर्थात विशेषता प्रकट करने वाले शब्द लगे हों, वो अव्ययभाव के अंतर्गत आते हैं, तो इसका डी ऑप्शन सही है। आगे एक मुहावरा है, आकाश पताल एक करना, तो इस मुहावरे का क्या अर्थ है? तो ऑप्शंस हैं परिश्रम करना, कठिन परिश्रम करना, खूब गुस्सा करना या आकाश पताल तक दौड़ लगाना। तो आकाश पताल एक करने का अर्थ है कठिन परिश्रम करना। तो दोस्तों यह 170 प्रश्न तक हमने हल किए। तो आज के भाग में आपने जीके से संबंधित प्रश्न हल किए, आप बताएंगे आपके कितने प्रश्न इसमें सही हुए। तो मिलते हैं अगले भाग में किसी अन्य प्रश्न पत्र को लेके। तो जीके भाग है दोस्तों, ये सभी के लिए महत्वपूर्ण है। तो मिलते हैं अगले भाग में, तब तक के लिए नमो नमः।